Hello everyone, welcome to your channel Manoeuvre Education. And आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Electoral Bond से रिलेट करके, जो आज का सबसे बड़ा बर्निंग इशू आप देखते रहते हो न्यूज चैनल पे। तो इस चीज को हम समझेंगे एकदम बेसिक से कि Electoral Bond एग्जैक्टली है क्या एंड इसको क्यों इंट्रोड्यूस किया गया था और किस बेसिस पे सुप्रीम कोर्ट ने इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया। तो कुछ पैरामीटर है जिस पैरामीटर पे आप ये पूरा वीडियो अंडरस्टैंड करने वाले हो, जिसमें आपको बहुत ही स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो सबसे फर्स्ट थिंग हम ट्राई करेंगे अंडरस्टैंड करने का कि what is the political funding, political funding क्यों इंपॉर्टेंट है एंड बिफोर Electoral Bond किस तरह से पॉलिटिकल फंडिंग होती थी। Okay, and after that electoral bond introduce in 2017, किस बेसिस पे, किस स्कैम को, किस ब्लैक मनी के बेसिस पे Electoral Bond को इंट्रोड्यूस किया गया था। And after that SC supreme court ने इसको क्यों अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया। और फाइनली हम देखेंगे किस पॉलिटिकल पार्टी को कितना चंदा मिला हुआ है और ये फाइनल कंक्लूजन देखेंगे कि ये एग्जैक्टली government की स्कीम है या फिर कोई स्कैम है। ओके, तो इस पूरे पॉइंट ऑफ व्यू से आप पूरा वीडियो देखने वाले हो, तो पूरे वीडियो को अच्छे से देखना, अच्छे से समझना। आपके बाद आपका कुछ कमेंट हो तो कमेंट कर सकते हो और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हो। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि कंटिन्यू इस टाइप के आपको इंफॉर्मेशन मिलने वाले हैं जो आजकल न्यूज में चल रहे हैं। तो सबसे पहला देखते हैं कि why the political funding, why the political funding is important. तो देखो पॉलिटिकल फंडिंग क्यों इंपॉर्टेंट है, तो देखो पॉलिटिकल पार्टीज जो इलेक्शंस कैंपेन, इलेक्शन पार्टिसिपेट करते हैं तो उनको बहुत सारा एक्सपेंस करना पड़ता है, बहुत सारी रैली करनी पड़ती है, बहुत सारी रैलीज करनी पड़ती है, इस तरह के होर्डिंग लगाने पड़ते हैं, उनको चार्टर प्लेन में चलना पड़ता है, हेलीकॉप्टर से चलना पड़ता है। एक छोटा सा एमएलए भी आपके एरिया का होगा, आपने देखा होगा, अगर वो चलता है तो 10 से 20 गाड़ियां साथ में चलती हैं, कोई नेशनल लेवल का लीडर चलता है तो 100-200 गाड़ियां चलती हैं। तो ये जो इतना बड़ा एक्सपेंस होता है, इसको मैनेज करने के लिए पॉलिटिकल पार्टी को फंडिंग चाहिए। इसको बहुत सिंपल एग्जांपल से आप समझ सकते हो कि अगर से समझ लो आपको कोई पॉलिटिकल पार्टी बनानी है, जो एग्जिस्टिंग पॉलिटिकल पार्टी है उसमें उससे आप खुश नहीं हो और आप चाहते हो कि आप इलेक्शन में पार्टिसिपेट करो, तो सबसे पहली चीज जो आपके माइंड में आएगी कि पैसा कहां से आएगा। इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने के लिए, लोगों एक जगह से दूसरी जगह गाड़ियों से जाने के लिए, कैंपेन को करने के लिए, अपने पॉलिटिकल पार्टी के बारे में अवेयरनेस को बताने के लिए कहीं पे कोई असेंबली करोगे तो वहां पे खाने पीने जो टेंट लगेगा उसका खर्चा कहां से आएगा। तो सबसे पहला माइंड में क्वेश्चन यही आता है कि पैसा कहां से आएगा। तो ऐसे ही ये जो पॉलिटिकल पार्टीज होते हैं इनको अपने पॉलिटिकल इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करने के लिए, इलेक्शन जीतने के लिए बहुत सारे एक्सपेंस करने पड़ते हैं। उस एक्सपेंस को मैनेज करने के लिए इस सारे पॉलिटिकल पार्टी को क्या चाहिए, फंडिंग चाहिए। अब वो फंडिंग कहां से मिलती है? लोगों से मिलती है, कंपनियों से मिलती है, कारपोरेट कंपनियों से मिलती है। यही सब सारी चीजों को मिला करके ये कभी-कभी जो एक लीगल वे में हो तब तो ठीक है, जब इलीगल वे में हो जाता है तो यहीं से स्कैम और ब्लैक मनी का जो मैटर है वो सामने आ जाता है। तो इसी को कंट्रोल करने के लिए जो पहले पॉलिटिकल फंडिंग होती थी, Electoral Bond से पहले भी पॉलिटिकल फंडिंग होती थी, Electoral Bond के थ्रू भी पॉलिटिकल फंडिंग हुई है और Electoral Bond अगर अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो गया तो इसके बाद भी पॉलिटिकल फंडिंग होगी, क्योंकि बिना पॉलिटिकल फंडिंग के इलेक्शन पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि इतना बड़ा एक्सपेंडिचर होता है। अब देखो ये सब सारे जो पॉलिटिकल फंडिंग को यूज किया जाता है इस टाइप के एक्सपेंडिचर्स को करने के लिए, तो इसको Electoral Bond से पहले भी तो कुछ रूल थे जिस जिस रूल के बेसिस पे पॉलिटिकल फंडिंग होती थी, तो वो रूल क्या थे पहले उसको समझते। तो देखो जो अभी इसके पहले जो 1915 एक्ट पीपल एक्ट है, इसके थ्रू जो फंडिंग होती थी, तो इसके थ्रू जो फंडिंग होती थी इसमें जो इसमें और बहुत सारे रिफॉर्म हुए टाइम टू टाइम, तो उसके डिटेल्स में हम नहीं जाते, हम डायरेक्टली आते हैं कि फाइनली ये जो रिफॉर्म बनाया गया था क्या था। तो इसमें देखो क्या था कि ट्वेंटी थाउजेंड के अमाउंट का अगर से किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को कोई फंडिंग मिलती है, फॉर एग्जाम्पल अगर से मैंने कांग्रेस पार्टी को मुझे पैसा देना है कि कांग्रेस पार्टी में मैं बिलीव करता हूं या bjp में मैं बिलीव करता हूं कि मेरी पार्टी है और मुझे इसको चंदा देना चाहिए, इसको सपोर्ट करना चाहिए, तो अगर से मैं ट्वेंटी थाउजेंड से ऊपर का चंदा दूंगा तो फिर मेरा डिटेल्स उस पॉलिटिकल पार्टी को इलेक्शन कमीशन को देना पड़ेगा कि भाई इस पर्सन ने या फिर इस कंपनी ने मुझे चंदा दिया है। बट अगर इससे कम का चंदा अगर मैंने पॉलिटिकल पार्टी को मिलती है, bjp को या फिर कांग्रेस को मिलता है, तो फिर वो एक रिसिप्ट देते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे आपको पॉलिटिकल पार्टी को चंदा देना है, आपकी कोई फेवरेट पार्टी है, समझो bjp है, bjp है या फिर कांग्रेस है, आपको चंदा देना इनको, तो आप क्या करोगे, इनके जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिस होता है आपके एरिया में जो इनका ऑफिस होगा, तो वहां पे जो लोकल लीडर होगा तो उसके पास आप जाओगे, बोलोगे कि ये वन थाउजेंड रुपीज मैं आपको दे, चंदा दे रहा हूं इस पॉलिटिकल पार्टी को, और नॉर्मली बहुत सारे लोग देते भी है। तो ये क्या करेंगे, आपको एक रिसिप्ट देंगे, एक रिसिप्ट देंगे जिसमें आपका नाम लिखा होगा और कितना अमाउंट आपने दिया वो आपको दे देंगे। जिसका, जिसका अगर वन थाउजेंड है, टू थाउजेंड है, फाइव थाउजेंड है, ट्वेंटी थाउजेंड से कम है, तो इस पॉलिटिकल पार्टीज को इलेक्शन कमीशन को बताने की कोई जरूरत नहीं है। बट अगर इससे बड़ा अमाउंट है, ट्वेंटी थाउजेंड के अबव है, तो ये कैश में नहीं ले सकते, ये अकाउंट के थ्रू ले सकते हैं, या फिर जो भी ले रहे हैं चेक के थ्रू ले रहे हैं, तो इनको इलेक्शन कमीशन को इन्फॉर्म करना होगा कि मुझे इस पर्सन ने या इस कंपनी ने दिया है। कंपनी के लिए देखो एक रूल यहाँ पे है, कंपनी के लिए रूल है कि अगर कोई कंपनी अगर से पॉलिटिकल पार्टी को अगर से फंडिंग दे रही है, चंदा दे रही है, तो अपने प्रॉफिट का 7.5% से ज्यादा नहीं दे सकती है। लेकिन Electoral Bond वाले केस में अभी आपने देखा कि जो कंपनी के पास सैलरी देने के लिए भी पैसे नहीं है वो भी करोड़ों रुपए का चंदा दे रहा है। तो कहीं ना कहीं ये स्कीम तो नहीं, स्कैम ही है, जिसको हम आगे एक्सप्लोर और डिटेल में देखेंगे। बाय द वे अभी तक जो पहले चंदा देने का सिस्टम था, पहले फंडिंग करने का जो सिस्टम था, वो इस तरह से था। तो कोई भी इंडिविजुअल ट्वेंटी थाउजेंड से कम अगर चंदा दे रहा है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को, तो पॉलिटिकल पार्टी को बताने की जरूरत नहीं है इलेक्शन कमीशन को। और अगर से कंपनी के लिए क्या रूल था, 7.5% टोटल प्रॉफिट का ही चंदा दे सकते थे। बट एक्चुअल में अभी जो Electoral Bond वाले केस में आप देखोगे कि इस चीज को चेंज कर दिया गया है। तो अब देखो यहाँ पे Electoral Bond इंट्रोड्यूस करने का मेन पर्पस क्या था, तो जो प्रीवियस, प्रीवियस वाला पार्ट था ना, तो इसमें एक स्कैम होने लगा कि जो पॉलिटिकल पार्टीज को बोला गया था कि आप ट्वेंटी थाउजेंड से ज्यादा का अगर से फंडिंग लेते हो तो आपको इलेक्शन कमीशन को बताना पड़ेगा। तो इन लोगों ने क्या किया, इसमें सबसे, अ, बीएसपी करके जो एक यूपी की पॉलिटिकल पार्टी है, मायावती आपको नाम होगा, तो इनका जो स्कैम सामने आया था वो ये था कि इन्होंने क्या किया कि जो चंदा लेना स्टार्ट किया वो 18,000 का चंदा ले लिया, 19,000 का चंदा ले लिया, ओके, 19,800 का चंदा ले लिया, इस तरह से 15,000 का चंदा ले लिया। तो इन्होंने क्या किया कि 20,000 से कम का चंदा लेना स्टार्ट कर दिया। तो इससे क्या हुआ कि इनको इलेक्शन कमीशन को बताना नहीं पड़ता था, और ऐसा इन्होंने नहीं किया, most of the political party ने करना स्टार्ट कर दिया। तो इस चीज को टैकल करने के लिए फिर ये हुआ कि भाई कैश में आप चंदा ले ही नहीं सकते, इसको और भी कम करके 2000 कर दिया गया कि 2000 से कम का अमाउंट ही आप कैश में ले सकते हो, इससे ज्यादा अमाउंट है तो आप Electoral Bond के थ्रू ही फंडिंग कर सकते हो। तो इसलिए Electoral Bond को इंट्रोड्यूस किया गया। इसमें काफी कुछ रूल्स थे, मतलब आप बैंक के थ्रू ही कर सकते हो और ये सब सारे प्रोसीजर थे। तो इस पार्ट को हम अंडरस्टैंड करते हैं। तो जो आपने देखा कि अभी पॉलिटिकल पार्टीज ने क्या किया कि 20,000 से कम के फंडिंग्स लेना स्टार्ट कर दिया। इस तरह से जैसे कोई कंपनी को करोड़ रुपए का चंदा करना है तो उसने क्या किया, फेक आदमियों के नाम बना दिए, क्योंकि उसमें किसी का डिटेल्स तो पूछना नहीं है। तो जैसे एबीसी नाम इन्होंने इतना दिया, बी ई एफ जी, इस तरह से नाम बना, बना के और उन्होंने 19,000 18,000 कर करके ऐसे करोड़ों रुपए को लीगलाइज करके दे दिया। तो कहीं ना कहीं ये ब्लैक मनी को पॉलिटिकल फंडिंग के लिए यूज किया जाने लगा। तो इसको ट्रैक करने के लिए, इसको ब्रेक करने के लिए यहां पे इंट्रोड्यूस किया गया Electoral Bond को 2017। ओके, तो electoral bond introduce in 2017 budget session में इसको अनाउंस किया गया था, जो कि लेट हमारे फाइनेंस मिनिस्टर रहे अरुण जेटली साहब ने। उसके बाद फिर 2018 में इसको एक्ट को पास कर दिया गया और फिर इसके थ्रू जो सिस्टम बना कि अब इसके थ्रू ही कोई पॉलिटिकल पार्टी जो फंडिंग्स ले सकती है वो ले सकती है। तो इसमें देखो क्या सिस्टम बनाया था कि इसमें क्या ट्रांसपेरेंसी थी कि बैंक के थ्रू ही सिर्फ फंडिंग हो सकती है। इस चीज को आप अच्छे से अंडरस्टैंड करो। तो इसमें एसबीआई को राइट दिया गया कि एसबीआई एक बैंक होगी जिसके थ्रू पॉलिटिकल फंडिंग होगी। तो अगर से किसी भी इंडिविजुअल को, फॉर एग्जांपल ये कोई इंडिविजुअल है, इसको किसी भी X Y Z political party, मान लो bjp हो गया, bjp हो गया या फिर कांग्रेस हो गया, दोनों को इक्वल रखते हैं, पता नहीं कौन government में आ जाए। हाँ, तो अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे इस पर्सन को अगर से पॉलिटिकल फंडिंग करनी है तो क्या करेगा, एसबीआई के पास जाएगा और इससे क्या करेगा, बॉन्ड खरीदेगा। और ये बॉन्ड जो है इस रेशियो में मिलते थे 1000, 10,000, 1 लाख, 10 लाख एंड 1 करोड़। इसी टाइप का ये एक पेपर मिलता था। ये बंदा क्या करेगा, एसबीआई के पास से ये पेपर परचेस करेगा, उसको 1 लाख रुपए देगा और एसबीआई के पास इस बंदे का पूरा डिटेल्स होगा, केवाईसी इस बंदे का अकाउंट होगा, केवाईसी डिटेल्स होगा। तो एसबीआई को पता है कि कौन खरीदने वाला है। तो ये बंदा क्या करेगा, एसबीआई से ये बॉन्ड खरीदेगा, बॉन्ड खरीद के लेके आएगा और ले जाके अपनी पॉलिटिकल पार्टी को दे देगा, चाहे bjp को दे देगा चाहे कांग्रेस को दे देगा।
ठीक है, अब इस पार्टी को क्या करना है, इस पार्टी को ये बॉन्ड लेके, ये पेपर लेके एसबीआई के पास आएगी कि भाई मेरे पास ये पेपर आया हुआ है, ये कैश मेरे अकाउंट में इन कैश कर दो, ये अमाउंट इन कैश मेरे अकाउंट में कर दो। तो कहीं ना कहीं दिखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, दिखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है कि पूरा बैंक से ट्रांजेक्शन हो रहा है कि ये बंदा बैंक में गया, बैंक को पैसा दिया, बैंक से पेपर ये खरीदा, इस पेपर पे लिखा हुआ है कि ये टेन थाउजेंड का है, किस डेट को खरीदा ये भी है। इसमें एक चीज जो छुपाई गई वो सबसे इंपॉर्टेंट है कि इसमें इसका नंबर अभी तक जो एज पर द government की इस पे कोई सीरियल नंबर नहीं होता था, जो कि फॉरेंसिक जांच में पता चला कि इस पे एक नंबर भी होता था जो कि बहुत बहुत मिसगाइड किया गया और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। इसको मैं अभी बताऊंगा कि क्यों इंपॉर्टेंट है। तो अभी तक आपने ये प्रोसेस देखा कि किसी को फंडिंग करनी है तो बैंक में गया, ये बॉन्ड ये पेपर खरीदा, एसबीआई को पैसे दिए टेन थाउजेंड वन लाख जो भी है, और फिर इस बंदे ने क्या किया कि ये लाके इस पॉलिटिकल पार्टी को दे दिया। अब इस पॉलिटिकल पार्टी ने इस बैंक को लाके पेपर दिया, बोला कि भाई मेरे पास ये पेपर आ गया, अब ये पैसे मेरे अकाउंट में डाल दो। यहाँ पे कुछ रूल्स भी थे। फॉर एग्जाम्पल अगर से कोई बॉन्ड खरीदा गया, उसको 15 डेज में इन कैश किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को नहीं कराया तो वो पीएम, अ, रिलीफ फंड में चला जाता था। एक पीएम रिलीफ फंड है तो उसमें वो अमाउंट चला जाएगा, वो जो भी पैसा रहेगा उसमें चला जाएगा अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी ने नहीं लिया तो। ठीक है, तो अभी तक तो दिखने में काफी अच्छा लग रहा है कि सब कुछ बैंक के थ्रू हो रहा है, बट इसमें जो स्कैम हुआ वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखो कुछ चीजें और समझ लेते हैं कि जो इसकी पार्ट थी, तो donor can purchase the electoral bond जो मैंने आपको बताया through the, uh, know your customer KYC के थ्रू, उसका बैंक में केवाईसी होगा, खरीद सकता है। And complaint account subsequently transfer the fund political parties, उसको हो जाएगा। डोनर वेदर इंडिविजुअल, कोई भी इंडिविजुअल हो सकता है या फिर कंपनी हो सकती है, can purchase these bonds and then uh, entities and the donate remain the confidential both the banks and the receipt political party. अब देखो यहां पे जो एक इंपॉर्टेंट है कि कॉन्फिडेंशियल है, ये चीज ही ओपन हुआ है, ये चीज ही ओपन हुआ है, वो मैं आपको अभी बताऊंगा। सो देखो Electoral Bond में क्या होता है, donation made via the electric electoral bond, uh, which is enjoy the hundred percent tax exemption. जो भी किसी भी पर्सन को देना है या फिर किसी भी कंपनी को देना है तो उस पर एक जो बेनिफिट दिया गया कि ये हंड्रेड परसेंट टैक्स एग्जम्पशन है। बट यहाँ पे एक और चीज इंपॉर्टेंट नोट कर सकते हो कि जब आप किसी टेम्पल में किसी ऐसा, अ, जो रिलीजियस प्लेस पे डोनेशन करते हो तो वहां पे आपको टैक्स एग्जम्पशन फिफ्टी परसेंट ही मिलता है, और यहाँ पे देखो इनको हंड्रेड परसेंट मिल रहा है। तो इस सारे पॉलिटिकल पार्टी ने अपने लिए तो सारे बेनिफिट बना के रखे। उसके बाद नोटेबली है कि there is a limit of the numbers of the electoral bond that a person can company can purchase. So यहाँ sorry no, there is a no limit, यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है, मतलब जितना चाहो उतना फंडिंग कर सकते हो। अब ये हो गया कि बैंक के थ्रू हो रहा है तो आप जितना चाहो उतना फंडिंग कर सकते हो, ठीक है। तो अब देखो इसमें मैं कुछ चीजें बताऊंगा आपको कि कहां पे प्रॉब्लम है। Only the political party registered under the section two, uh, 29A and RPA 1951 with the secure the 1% of the voter polled in the last elections in Lok Sabha, State Legislative Assembly are the eligible to receive this political. मतलब ये हो गया कि ये वही पॉलिटिकल पार्टी ये वही पॉलिटिकल पार्टी इसको इनकैश कर सकती है, भजा सकती है, जिसको कम से कम पिछले इलेक्शन में एक परसेंट वोट मिला हो, टोटल वोट का वन परसेंट वोट मिला हो, तो जो इस रिप्रेजेंटेशन एक्ट में रजिस्टर हो वही पॉलिटिकल पार्टी इस टाइप की फंडिंग ले सकती है। ओके, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट था, ठीक था। अब देखो यहाँ पे जो प्रॉब्लम हुआ ना, वो आपको बहुत अच्छे से समझना चाहिए कि यहाँ पे जो इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल करने का जो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि जो अभी तक government छुपा रही थी कि जो देने वाला है उसका इंफॉर्मेशन, उसका इंफॉर्मेशन किसको दे रहा है उसका इंफॉर्मेशन, ये दोनों के एक दूसरे को पता नहीं है। तो ये जो एनोनिमिटी वाला मैटर था ना कि ये जो दोनों एक दूसरे को पता नहीं है, बट इसके फॉरेंसिक रिपोर्ट में जो टेस्ट किया गया उसमें Electoral Bond में एक नंबर मिला था यहां पे कि एक सीरियल नंबर है। अब देखो इससे प्रॉब्लम क्या हुआ वो समझते हैं कि जो एक्चुअल में इंपैक्ट करेगा और जिसके बेसिस पे यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने और भी रीजन है जो राइट टू जो आपका फंडामेंटल राइट्स है नाइनटीन वन इसका वायलेशंस करता है, तो वो भी मैं बताऊंगा। बट इसका जो एक कॉमन सेंस से समझने वाला मैटर है वो देखो कैसे इंपैक्ट करेगा। फॉर एग्जाम्पल इस बंदे ने इस बंदे ने परचेस किया, इस बंदे ने एसबीआई के पास गया, एसबीआई के पास गया, इससे परचेस किया और परचेस करने के बाद इसने क्या किया, कांग्रेस पार्टी को ये दे दिया अपना Electoral Bond जो कि वन करोड़ का था, वन सीआर का था। अब यहां पे प्रॉब्लम अभी तक जो government बता रही थी और एसबीआई बता रहा था कि इस पे कोई ऐसा नंबर नहीं है जिसके बेसिस पे हम आइडेंटिफाई कर सके कि किसने परचेस किया है। तो ये जो एनोनिमिटी वाली बात थी कि गुमनामी, किसने खरीदा किसको दिया कुछ नहीं पता है, बट हाँ बैंक ट्रांजेक्शन में है, वो यहां पे फुलफिल नहीं हो रहा है। तो अब जब फॉरेंसिक जांच से ये रिपोर्ट से पता चला कि यहां पे एक नंबर है, तो यहां पे देखो प्रॉब्लम क्या एक हो सकता है उसको आइडेंटिफाई करो। तो जैसे मैंने परचेस किया एसबीआई से, एसबीआई के पास क्या है, मेरा केवाईसी है, मेरा केवाईसी है, मेरा पूरा डिटेल्स है। एसबीआई को पता चल गया कि इस बंदे ने इस नंबर का बॉन्ड खरीदा है। अब ये मैंने दे दिया कांग्रेस पार्टी को, कांग्रेस पार्टी ने यहां पे दिया और कांग्रेस पार्टी के अकाउंट में ये पूरा पैसा आ गया, ठीक है। अगर सिर्फ रूलिंग पार्टी चाहे तो एसबीआई से ये इंफॉर्मेशन निकाल सकती है, फॉर एग्जांपल bjp जैसे है, ये इंफॉर्मेशन निकाल सकती है कि मुझे जरा बताओ तो ये कांग्रेस को कौन के लोग फंडिंग कर रहे हैं, ठीक है। कांग्रेस को तो पता नहीं चलेगा क्योंकि कांग्रेस रूलिंग पार्टी है नहीं, बट जो रूलिंग पार्टी है वो ये इंफॉर्मेशन निकाल सकती है कि कांग्रेस को कौन फंडिंग कर रहा है। और अभी भी जो केस चल रहा है कांग्रेस के, देखो अकाउंट सीज किए गए, जो रूलिंग पार्टी है अपने सारे सारे साम दाम दंड सब यूज कर रही है कैसे इनको कमजोर किया जाए। मैं किसी का फेवर नहीं कर रहा हूं, बट कहीं ना कहीं ये डिक्टेटरशिप की तरफ जो मूव कर रहे हैं उस पॉइंट ऑफ उस पॉइंट को मैं रेज कर रहा हूं। तो इसको आपको समझना पड़ेगा, जो भी इस वीडियो को देख रहा है उसको समझो, इस अवेयरनेस को समझो कि जो डिक्टेटरशिप इस तरह से एक फाइनेंशियली वीक करने का मतलब अपोजिशन हो ही ना, तो ये जो एक इनिशिएटिव लिया है सेंट्रल government ने, ये बहुत गलत है, इस चीज को मैं सपोर्ट नहीं करता। तो यहां पे देखो इस bjp ने क्या करेगी, वो एसबीआई से ये इंफॉर्मेशन निकाल सकती है कि बताओ तो कांग्रेस को कौन फंडिंग किया है। तो अब कांग्रेस ने जो बॉन्ड यहां पे इनकैश कराया है, जो नंबर, एसबीआई को पता है कि किस, किस नंबर का बॉन्ड इस इनकैश करा, वो नंबर किसने परचेस किया है, एसबीआई फाइंड आउट कर सकती है और ये इंफॉर्मेशन दे सकती है। तो ये जो बोला जा रहा था कि ये Electoral Bond एक एनो-, एनोनिमिटी है कि किसी को पता नहीं चलेगा किसने खरीदा है, अगर से सेंट्रल government चाहे तो ये इंफॉर्मेशन निकाल सकती है और इसका इंपैक्ट क्या होगा, उस पर्सन को परेशान किया जा सकता है पॉलिटिकली, फाइनेंशियली और बहुत कई तरीके होते हैं। ठीक है, अब आते हैं कि यहां पे किस बेसिस पे सुप्रीम कोर्ट ने इसको इलीगल डिक्लेयर किया या अनकॉन्स्टिट्यूशनल बताया। तो Supreme Court dismiss the donor anonymity as a, uh, legitimate the state aim and, uh, prioritise the, uh, voters right to information under the article 19(1)(a। इस फंडामेंटल राइट के बेसिस पे इसको डिक्लेयर किया गया कि जो वोटर है उसको पता होना चाहिए कि किसने किस पॉलिटिकल पार्टी को कितना पैसा दिया गया है, दिया है, ये उसके वोटर को पता होना चाहिए, ये उस पॉलिटिकल पार्टी को भी पता होना चाहिए और जो नॉर्मल वोटर है उसको भी पता होना चाहिए कि उसकी जो पार्टी है वो कहां से कितना फंड उसको मिल रहा है। तो इस बेसिस पे ये सुप्रीम कोर्ट ने इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया। और जो मैंने आपको बताया कि ये एक इसका हिडन पार्ट हो सकता है कि जो एग्जिस्टिंग government डेफिनेटली इसका मिसयूज कर सकती है, एक चांसेस है। तो यहां पे देखो स्टेट बैंक ऑफ India के जो प्रेशर दिया गया वो आप समझ लो कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, स्टेट बैंक ऑफ India को has been ordered to immediate stop the issuing the any further electoral bond. अब कोई भी Electoral Bond आपको इशू नहीं करना है। And furnish the detail of the such bond to be Election Commission of the India ECI, and such detail must be include the date of purchase and each bond, name of the purchaser and the bond and the denomination of the bond purchase. तो सारे के सारे चीजें आपको डिक्लेयर करनी पड़ेंगी। ये सारे चीजें एसबीआई को बोल सकते हो फटकारा या फिर डाटा या जिस लैंग्वेज में आपको समझना है समझ सकते हो। और election, uh, ECI shall subsequently publish the such information shared the SBI on the official website 13th of March. सारे डिटेल्स आ भी गए हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। Electoral bond within the validity period but not in cash, जो अभी तक इन कैश नहीं कराए गए हैं उनको क्या करना है, रिटर्न कर देना है with the refund issued purchase by the issuing bank. तो जो तक अभी तक इन कैश नहीं कराया गया उसको रिफंड करो, बाकी आपसे बंद करो। इस टाइप की कोई पॉलिटिकल फंडिंग नहीं होगी जिसमें यही नहीं पता है कि कौन दे रहा है, किसको दे रहा है, एज पर द जो Electoral Bond है। बट इसका जो मिसयूज मैंने बताया कि अगर से एग्जिस्टिंग government चाहे तो पता कर सकती है। ठीक है, तो ये एक फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन है और इस बेसिस पे इसको क्या किया गया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया गया। अब यहां पे देखो किसको कितना चंदा, ये बहुत बड़ा स्कैम है, ये बहुत बड़ा स्कैम है। इस पे मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आऊंगा और आपको पूरा इन डिटेल्स बताऊंगा कि कब कब किस कंपनी पे किस तरह का टॉर्चर किया गया है, ईडी और सेंट्रल एजेंसीज का प्रेशर दिया गया है, तब जाके उस कंपनियों ने यहां पे फंडिंग की है Electoral Bond के थ्रू। अगर से ये डिटेल्स Electoral Bond को अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं किया जाता और ये इंफॉर्मेशन बाहर नहीं आता तो समझ लो कितना बड़ा स्कैम चल रहा था, बहुत बड़ा स्कैम चल रहा था ये ब्लैक मनी का और पॉलिटिकल फंडिंग का। ये तो समझो thanks to our Supreme Court honour Honourable chief justice of India, जिन्होंने इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल किया। नहीं तो ये जो ब्लैक मनी को रोकने आए थे, न खाएँगे न खाने देंगे वाला नारा दिया था, ये कितने बड़े समझ लो कि करप्ट करप्ट पॉलिटिशियन है। आप इसका अजम्पशन भी नहीं करते, सोच भी नहीं सकते कि किस तरह से ये लोग कंट्री को चला रहे हैं, किस तरह से ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में कन्वर्ट कर रहे हैं। ये मैं अभी नेक्स्ट वीडियो में इन डिटेल आपको एक्सप्लेन करूँगा। अभी के लिए देखो, ये जो फंडिंग्स इनको मिली है, इतनी बड़ी बड़ी फंडिंग मिली है। अब ये फंडिंग मिलने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस फंडिंग किस प्रेशर के थ्रू मिला है और उस प्रेशर या फिर डरा के और उसके बेसिस पे जो इन्होंने प्रोजेक्ट दिए हैं इन कंपनियों को, उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगा, जिसमें आप डिटेल में अंडरस्टैंड करोगे कि ये स्कीम नहीं, ये स्कैम है। सो, देखो bjp को जो मिला है सिक्स थाउज़ेंड का फंडिंग मिला है, या एआईटीसी जो ममता बनर्जी की पार्टी है उसको यहाँ पे फंडिंग मिला है, कांग्रेस को यहाँ पे 1422 का थोड़ा सा ब्लर होगा, सो, आप समझ सकते हो 1422 का यहाँ पे जो फंडिंग्स मिला है। इसके बाद जो टॉप डोनर में है देखो future gaming, future gaming and hotel services यहाँ पे जो डोनेट किया है। आप पूरा डिटेल्स देख सकते हो, सारी चीजें यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। मेगा इन इंजीनियरिंग एंड इंफ्रास्ट्रक्चर्स ने जो डोनेट किया है, किस किस पार्टीज को मिला है यहाँ पे आप देख सकते हैं, एटीपी, bjp, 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 इतना बड़ा इन लोगों को मिला है। तो देखो पॉलिटिकल फंडिंग जो यहाँ पे मिल रहा है इसको लेकर के कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन किस इंटेंशन से मिला है ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जानना। ये पूरा डिटेल देख सकते हो, ये पूरा न्यूज में आपने देखा भी होगा कि किस तरह से हजारों करोड़ रुपए इन लोगों को इस तरह से पॉलिटिकल फंडिंग मिली है। इसको लेकर के मैं पूरा डिटेल्स और वीडियो नेक्स्ट लेके आऊंगा, जिसमें आपको बताऊंगा कि किस बेसिस पे इन सारी कंपनियों ने इन पॉलिटिकल पार्टीज को फंडिंग किया है, किस किस लालच में किया है, किस डर से किया है, कौन से सेंट्रल एजेंसीज की इस पे प्रेशर था तब जाके किया है। टाइम टू टाइम सारे चीजों को एनालिसिस करके बताऊंगा कि Electoral Bond स्कीम है या फिर स्कैम है, तो इसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। ओके, तो अगर से वीडियो गाइड अच्छा लगा, इंफॉर्मेटिव लगा, आपको बेसिक इंफॉर्मेशन पता चला Electoral Bond से रिलेटेड, तो वीडियो को लाइक करना, आपके जो भी थॉट्स प्रोसेस हो आप कमेंट्स में लिख सकते हो, एंड इस वीडियो को शेयर करो, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे। और नेक्स्ट वीडियो में हम इसको और एक्सप्लोर करेंगे, इस स्कीम को, या ये स्कीम है या फिर ये स्कैम है। So that's it from today's इस वीडियो में। सो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। See you in next video. जय हिंद।